हेलो एवरीवन वेलकम टू मैं चैनल इजी इंग्लिश आज का टॉपिक है अनकाउंटेबल नाउन पर मैं पहले ही एक वीडियो बना चुकी हूँ अगर आप लोगों नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं शुरू करते हैं अनकाउंटेबल नाउन the nouns which cannot be counted मतलब जो count ना किया जा सके ठीक है इसमें पहला है material noun material noun क्या होता है the noun which denotes material material जैसे की copper, tea, coffee, ghee, water जैसे example के लिए coffee है यहाँ पे ठीक है आप इसको count कर सकते हो नहीं कर सकते यह गी इसको count कर लोगे? नहीं वाटर को नहीं कर सकते count अब आप बोलोगे मैम यह एक glass water है दो glass water है हम तो इन्हें count कर सकते हैं तो आप water को count नहीं कर रहे हो आप glass को count कर रहे हो ठीक हैं? तो वही चीज जो count ना की जा सके वो होती है material noun इसमें क्या होता है milk भी आप जैसे milk ह और गोल्ड, गोल्ड को भी आप काउंट नहीं कर सकते, तो ऐसी चीजे जिनको आप काउंट नहीं कर सकते, वो क्या होती है? Uncountable noun, इसमें पहला तो है material noun, second, second है abstract noun, abstract noun में क्या होता है? Pride, bravery, childhood, जैसे कि जो क्वालिटी बताए, condition और action बताए, हना? अब जैसे पिछली ये slide में आपको दिखाती हूँ, इसमें आपको कई सारी photos नजर आ रही है, हना? लेकिन इस वाली slide में कोई photo क्यों नहीं है? क्योंकि आप इनको देख ही नहीं सकते हूँ, bravery, pride और childhood को आप देख सकते हूँ, नहीं दे सकते हैं, अगर मैं बोलू, मुझे खुद पर pride है, मतलब मुझे खुद पर गर्व है, कितना गर्व है? कितना करते हूँ, एक, दो, तीन, चार, हजार, दोजार, कितना करते हूँ? नहीं बता सकते हैं अप इसे count करके, ओ image नहीं है, इसका मतलब आप इसको देख भी नहीं सकते हूँ, बस क्या कर सकते हूँ, आप इसको feel, you can only feel, है ना? तो जो feeling है जिन feelings का नाम है जिन feelings का नाम है वो क्या है noun जैसे कि pride, bravery, love, anger ठीक है तो यही सब क्या होता है आपके abstract noun ठीक है अब आप किसी से नफरत करते हो वैसे नफरत करनी तो नहीं चाहिए अगर आप किसी से hate करते हो कितनी hate करते हो आप क्या बोलोगे very much very much क्या आपने मुझे इसको count करके बता है इसके लिए आपने दूसरा word यूज किया है है ना तो जो हमें count ना कर की जा सके चीज़े वही होती है abstract noun अगली वीडियो जो मैं आपको लेकर आउंगी countable noun में या फिर noun में आपको इतना ही सीखनी की जरूत है बाकि plural कौन सा होता है singular कौन सा होता है ये मैं आपको और भी आगे वीडियो बनाऊंगी उनमें बताऊंगी अभी आपके लिए इतना जानना जरूरी है कि noun होते क्या है वो आप इन दो वीडियो में अच्छे से जान जाओगे फिर्ट जो मैं वीडियो होगी वो मैं किस पर लेकर आउँगी प्रीक्टिस सेट पर ठीक है noun का आप यह दो नोंग फ्रटी सेट केजिए गा देखत में कितने नंबर आते हैं ठीक है और और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप वो नाउन का टेस्ट भी देख सको ठीक है और बैल आइकन प्रेस जरू कर देना लाइक कर देना वीडियो को